Good afternoon guys, welcome back to my channel. मैं Madhubala swami मेरे चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। ऐसे ही आप ठीक रहिए, सदा खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, ताकि आप जो है मेरे साथ बने बने रहोगे, मुझे सपोर्ट करोगे। तो thank you for watching. और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ये चूड़ी चार तरह की। तो ये चार तरह की चूड़ी है, वो ऊन से बनाई है मैंने, वॉशेबल है, आप इनको धो भी सकते हो, बस आपको सर्फ के पानी में डालना है और एक दो घंटे के लिए भिगो के रखना है और कुछ भी नहीं करना है। फिर आ, साफ़ पानी से निकाल दीजिए और ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। और ये देखिए, ये मैं पहन के बता रही हूँ, ये जो फिरोजी कलर की है और येलो कलर की, पिंक कलर की, रेड कलर की, ये चार चूड़ी मैंने बताई है। और ये वेस्ट चूड़ी से बनी हुई है, जो ख़राब चूड़ी होती है। तो चूड़ी आप कोई सी भी ले सकते हो, चाहे प्लास्टिक की हो, कांच की हो, लाख की हो, क्योंकि मैं बेंटेक्स की पहनती हूँ इसलिए मैंने बेंटेक्स की चूड़ी ख़राब हो गई तो उसका उपयोग करना बताया है। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये जो चूड़ी है इसका आप उपयोग कर सकते हो। और यहाँ पर ये देखिए जो है मैंने पहले चैन बनाई है, फिर चावल बनाए हैं। तो ये मैंने चावल बना रही हूँ। ये हमें जो है चूड़ी के अकॉर्डिंग लेना है कि कितनी बड़ी चूड़ी हमारी है, तो उसको नाप के हमें चैन की लंबाई लेनी है और फिर उनके ऊपर चावल बनाने हैं। तो ये इसका वीडियो कि चावल क्या होते हैं, चेन क्या होती है, चावल कैसे बनाते हैं, चेन कैसे बनाते हैं, तो इसका वीडियो ऑलरेडी मैंने मेरे इसी चैनल पे जो है डाल रखा है, आप प्लीज़ एक बार विजिट कीजिएगा। और यहाँ पर मैंने जो है उनको काट दिया है जो मेरा हो गया था, और इसी कलर की जो मैंने धागा ले लिया और सुई में पिरो के और मैंने ये सिलना स्टार्ट कर दिया। तो कि, किधर से भी एक कोना पकड़ के और दोनों तरफ से नीचे की तरफ से मैंने सिलना स्टार्ट करा है, नीचे से नीचे की तरफ टाइट से खींच के इसको सिलना है ताकि ये यहीं पे सेट हो जाए। और आप चाहो तो इसको जो है फेविक्विक या फेविकोल से चिपकाने के बाद भी आप सिल सकते हो। तो ये देखिए दोनों तरफ से हमने इसी कलर का धागा लेना है गाइस, अगर जो टाँका मोटा भी आ जाए तो वो नज़र नहीं आए। तो ये देखिए इस तरीके से सिलना स्टार्ट कर दिया है। तो ये तो हो गया क्रोशिया से मैंने बताई है ये वाली कि क्रोशिया से कैसे बनाते हैं। तो क्रोशिया अगर आपको चलाना नहीं आता है तो आपको पहले सीखना पड़ेगा। तो दो चूड़ी यहाँ पे मैं क्रोशिया से बता रही हूँ, दो चूड़ी मैं हाथ से बता रही हूँ। तो हाथ से कैसे होती है वो तो आप इजी वे में बना सकते हो। और इन चूड़ियों को बनाने में मिनिमम आधा घंटा लगभग लगेगा, थर्टी मिनट में आपकी ये चूड़ियाँ बन के तैयार हो जाए। क्योंकि क्रोशिया मैं फास्ट चलाती हूँ, आप ये आप पे डिपेंड है कि आप मतलब धीरे चलाते हो फास्ट। ये नीली चूड़ी हमारी बन के तैयार है, क्योंकि जो इसको पूरा सिल दिया था और बस ये कंप्लीट हो गई। तो ये देखिए मैं पहन के बता रही हूँ, रेड पिंक येलो नीली कितनी सुंदर लग रही है हाथ में। और जो कॉलेज स्टूडेंट होती है वो तो आजकल यही जो है पहन के जाती है। आजकल सभी जने चाहे वो गर्ल्स हो चाहे लेडीज़ हो, लेडीज़ भी आजकल किट्टी पार्टी वगैरह में जाती है तो ऐसी चूड़ियाँ डाल के जाती है ताकि हर कलर की उनके पास होती है तो वो फटाफट से हाथों में डाल लेती है, तो टेंशन नहीं रहती कि हमें इस साड़ी के साथ ये चूड़ी खरीदनी है, इस साड़ी के साथ ये। और अगर आप अगर जो है इनका वेस्ट चूड़ी का उपयोग भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने येलो जो है कलर वाली चूड़ी स्टार्ट कर दी, तो एक चूड़ी चाहिए और चार वर्ता मैंने ऊन लिए। चार वर्ता ऊन लेके देखिए आप ध्यान से, ये इस तरीके से हमें निकालना है। एक ये गोल गोल गोला सा बन जाएगा, बस इसी को नीचे से लेते हुए ऊपर की तरफ हमें खींचना है, तो फिर एक चेन सी बन जाएगी और इसी तरीके से पूरी चूड़ी को हमें करना है। तो बस ये पूरी चूड़ी ऐसी ही बनाकर हमें तैयार करनी है। ये देखिए, ये इसको बनाने में आपको पाँच से सात मिनट लगेंगे ओनली। अब मैं बता रही हूँ आपको येलो कलर वाली चूड़ी, तो येलो कलर वाली में बहुत अच्छे से सुंदर से जो है कंगूरे हैं। तो बस चार वर्ता धागा लिया है, जैसे येलो कलर वाली को करा है सेम वैसे ही डिट्टो करना है। तो ये देखिए इस तरीके से चार वर्ता में से दो वर्ता ऊपर की तरफ लेके और उसके अंदर से ये चार लड़ी हमें निकालनी है। देखिए ध्यान से गाइज इस तरीके से। और बस फिर ये चार में से नीचे की तरफ से निकाल के ऊपर की तरफ से लेना है, फिर से नीचे की तरफ से निकाल के ऊपर, ऐसा हमें चार बार करना है। तो चार बार करने के बाद हमें जो है हमारे ऊन को पीछे की तरफ मोड़ के उल्टी साइड में करना है, तो एक कंगूरा सा बनेगा। फिर चार बार करना है, फिर उल्टी साइड में करना है। तो देखिए आप मैं किस तरीके से कर रही हूँ। ये देखिए मैंने उल्टी साइड में नीचे से निकाल दिया और फिर से करने लग गई। अब फिर से चार बार करना है। तो गाइज अगर आप इन वेस्ट चूड़ियों का उपयोग करोगे, चाहे प्लास्टिक, कांच, मेटल, लाख कैसी भी हो, तो आपको संतुष्टि मिलेगी, अच्छा भी लगेगा, आपके हुनर को और ज़्यादा आप उभार भी सकते हो और जो है आपको जो पैसे की बचत भी कर सकते हो, टाइम की बचत कर सकते हो और आपको अच्छा लगेगा। ये देखिए फिर मोड़ के मैंने पीछे की तरफ से नीचे निकाल लिया, फिर से चार बार करूँगी। तो ये जो हैंडीक्राफ्ट के हंड्रेड आइटम हैं उनमें से ये मेरा एक आइटम है। हंड्रेड आइटम जो है मैं कैंप लगाती हूँ, जो कि बिल्कुल निःशुल्क है मेरा ये कैंप। उसमें मैं मेरे जो हंड्रेड आइटम सिखाती हूँ और बस ये इस तरीके से इस चूड़ी को करके और पूरी कंप्लीट करना है हमें। अब फिर से चार बार करेंगे, ये देखिए चार बार ले रही हूँ मैं, तो एक क्या है कंगूरा उभर के आएगा तो वो बहुत ही सुंदर लगेगा। तो चलिए इसको फिर से मोड़ लेंगे हम नीचे की तरफ और फिर से चार बार करेंगे। ये देखिए ये फिर से मैंने मोड़ लिया, फिर से चार बार ले रही हूँ। जब चार बार हो जाएगा तो फिर से नीचे से निकाल के आगे की तरफ मोड़ लेंगे। तो गाइज़ ये बहुत ही अच्छा लगता है हैंडीक्राफ्ट आइटम। जब आ, मेरे टाइम में जब मैं कुंवारी थी, जब मेरी शादी होने वाली थी, तो यही इन चीज़ों का ज़्यादा चल, चलन था उन्हीं आइटम का। आजकल तो मार्केट में सभी चीज़ें जो है रेडीमेड मिल जाती है, तो कोई भी जो है इतना जो समय बर्बाद नहीं करता, लेकिन फिर भी आजकल जो कैंप है वगैरह लगते हैं तो मेरे यहाँ पे इतनी भीड़ लगी रहती है, इतने लोग आते हैं सीखने के लिए, मतलब लड़कियाँ इतनी ज़्यादा आती है क्योंकि छुट्टियाँ रहती है और मम्मियाँ खुद चाहती है कि लड़कियाँ बाहर निकले और इनको कुछ आए, क्योंकि वो फिर क्या करती है, साल भर मोबाइल वगैरह में लगी रहती है, मोबाइल, लैपटॉप और टीवी देखती रहती हैं। तो इंडोर जो है वो काम ये इस टाइप के करती है, उनका हुनर तो जो है निखर ही नहीं पाता, कुछ आ भी नहीं पाता है। तो मम्मियाँ खुद चाहती है कि वो जिस चीज़ में ट्रेंड है तो वो उनकी बेटियों को भी ये चीज़ आनी चाहिए, थोड़ी बहुत तो आनी चाहिए, ऑलराउंडर होना चाहिए सबको। तो देखिए अब मैं पिंक वाली बता रही हूँ, रेड वाली उसी तरीके से कंप्लीट करना है। तो पिंक वाली के लिए हमने वही, मैं आपको जैसा कि बताया कि मेरे चैनल पे मैंने चेन और चावल किसे कहते हैं वो उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, तो आप प्लीज़ एक बार विजिट कीजिएगा कि चावल कैसे बनाते हैं और चेन कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक गठान लगा दी थी और उसके बाद में नीचे से करोशिया लेके और इस जो ऊन है इसको नीचे की तरफ से आटा लगा के हमें ऊपर की तरफ लाना है और फिर दो का एक करना है, मतलब दो फंदे हैं उसको एक करना है। आप फंदा भी बोल सकते हो और चावल भी बोल सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से नीचे से लाके ऊन को ऊपर लिया है और दो चावल को एक कर दिया है। तो एक बहुत ही अच्छी डिज़ाइन इस चूड़ी पे आ जाएगी। ये देखिए आप इस तरीके की, और इस तरीके से इस चूड़ी को पूरा कंप्लीट करना है। अगर मैं पूरा कंप्लीट करके बताऊंगी तो गाइज ये वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा और बोरिंग हो जाएगा, इसलिए मैंने ऑलरेडी पहले से बना के रख रखी थी चूड़ियाँ और बस केवल आपको सिखाने के लिए इसमें मैंने डेमो दिया है। तो इसी तरीके से जो मैं हैंडीक्राफ्ट के आइटम अपने कैंप में 100 आइटम सिखाती हूँ, तो कभी-कभी मैं उसका वीडियो भी इसी तरीके से अपलोड करूँगी पार्ट टू, पार्ट पार्ट टू के हिसाब से, क्योंकि जो daily routine है तो मैं दोनों टाइम डालती हूँ, क्योंकि खाना तो दोनों टाइम ही बनाना है। तो मैंने सोचा क्यों ना दोनों टाइम को शूट किया जाए, तो इसलिए मैं दोनों टाइम का daily routine डालती हूँ। तो lunch और dinner और दिन में अगर कुछ बना रहे हैं तो मैं वो भी डालती हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से पूरी जो है चेन बनानी है, चावल बनाते जाने हैं, दो के एक, दो के एक, और ये चूड़ी कंप्लीट हो जाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं निशुल्क जो है मधु मेहन्दी क्लासेस चलती है मेरी, और निशुल्क जो है palour, मेहन्दी, हैंडीक्राफ्ट आइटम्स और ट्यूशन के बच्चे, लेडीज़ जो अनपढ़ लेडीज़ होती है, अंगूठा टैग जिनको कि अंगूठा लगाती थी उनको नाम लिखना हमने सिखाया है। कई बाइयाँ हैं जिनको पढ़ना सिखाया है ताकि वो अपना हिसाब किताब जो है कर ले, और नाम लिखना उन्होंने सीखा है। कई बड़े-बड़े घरों से मेरे मेरे पास निशुल्क पढ़ के गई हैं। तो इस तरीके से हम लोग पढ़ाते हैं। और सिलाई का अभी मैंने खोला था, लेकिन भाभी जी जो है अभी थोड़े से बीमार हैं, अब वापस से आएंगे वो सिखाने के लिए। तो ये देखिए मेरी चूड़ी बन के कंप्लीट है। इसमें मैंने ये जो झुमका होता है वो मैंने बांध दिया, जो रेडीमेड होता है, जिसको गर्ल्स और लेडीज़ वगैरह अपने ब्लाउज और सूटों में लगाती है, साड़ी के पल्ले में लगाती है। तो ये देखिए कितनी अच्छा जो है हमारी चूड़ी बन के तैयार हो गई। आप बोल सकते हो कि ये पुरानी ख़राब घिसी पिटी चूड़ी का इतना नया डिज़ाइन बन के तैयार हो गया, और कोई बोल नहीं सकता जब अचानक से हम इनको बताएंगे कि हाँ ये पुरानी चूड़ी का, तो कोई नहीं बोल सकता जब हम ये डिज़ाइन बना के बताएंगे तो। तो देखिए कितनी गुड लुकिंग है, मेरा हाथ लग रहा है और कितना अच्छा ये झुमका लग रहा है। झुमका आप चाहे दो तीन जितने भी आप लगाना चाहो, मेरे पास इसी कलर का नहीं था तो मैंने ऑरेंज कलर का ले लिया, आप चाहो तो मैच करता हुआ लगा सकते हो। तो आजकल जो किट्टी पार्टी में लेडीज़ें जाती है और भजन कीर्तन में इनमें जो जाती हैं वो इसी तरीके की एक एक चूड़ी, क्योंकि आजकल औरतों को जो है लेडीज़ को टाइम कहाँ है, फैमिली में इतनी फंसी हुई कि बेचारी अपनी चूड़ियाँ चेंज करना भी भूल जाती हैं, इतनी भागम भाग वाली ज़िंदगी हो गई है, तो बेचारी वो ये ऐसी चूड़ियाँ ही डाल के चली जाती है। और कॉलेज स्टूडेंट भी आजकल यही चलन में ज़्यादा हो रही हैं, तो रेडीमेड भी ये मिलती है बनी बनाई मार्केट में, लेकिन इसको बनाने में भी आधा घंटा लगता है, जैसा कि मैंने बताया, आप फटाफट से इसको बना सकते हो। तो बस ये तैयार है हमारी चूड़ियाँ। तो कैसी लगी आपको कमेंट्स करके बताइएगा, और अगर मेरे ब्लॉग में आपको कुछ भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है, मेरे मेरे इस चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और देखिए जो हाथों की नेल पेंट है वो मैं लेके आई थी, वो भी बहुत अच्छी लग रही है, झुमका और ये जो हमारी तीनों चूड़ियाँ हैं बहुत ही सुंदर लग रही है। और ये देखिए आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा गाइज, मुझे लाइक सब्सक्राइब शेयर सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे इसी तरह बनिए बने रहिए, मुझे सपोर्ट कर जी कीजिए।
लिए यहाँ पर आ गई सब्जियाँ सारी विमला लेके आई है।
Thank you for watching.
Actually हुआ क्या कि वो दादाजी को छोड़ने गई थी तो महारानी फॉर्म गई क्योंकि उसका जो आधार कार्ड जो था वो वापस से रिजेक्ट हो गया, तो वो उसका फॉर्म भरने के लिए गई और टमाटर और ये लेके आ गई है, खीरा लिया है, भिंडी लाई है, ये कद्दू भी जो है ये मैंने लिया है, आलू और प्याज मैंने भर दिए हैं। तो बस ये सब्जी हमारी आ गई। अब स्वामी जी के लिए खरबूजा और केले और मंगवाने हैं, तो सब्जी हमारे कुछ ज़्यादा ही लगती है, हम लोग चपातियाँ कम सब्जियाँ ज़्यादा खाते हैं, और मैं तो कुछ ज़्यादा ही खाती हूँ सब्जी, कटोरी भर के, एक एक कटोरी भर के तो ऐसे ही खा जाती हूँ मैं। <laughs> चलिए रखते हैं इनको जो है फ्रिज के अंदर। और धनिया वगैरह तो मैं साफ़ कर लूँगी अभी। मैं सुबह भी करा भी था मैंने और अभी कर लूँगी। इसमें क्या है, इसमें टींड सी और फली भी है। और चलिए प्याज भर दिए मेरे छोटे वाले बेटे ने, उसको दे दी थैली, वो भरने गया है। बस आलू और दे देती हूँ तो वो डाल देगा, बाकी सब्जियाँ मैं भरूँगी।
तो चलिए दोस्तों, सबका खाना हो गया था, पापा जी का, स्वामी जी का, और मैंने भी आज जो है एक चपाती और छाछ पी थी मैंने आज, और एक चपाती खाई थी। तो बस अब साढ़े तीन बज गए, मेरा बेटा कोचिंग से आ गया तो मैं उसी के खाने की तैयारी कर रही हूँ। तो फटाफट फटाफट मैंने चपाती सेक दी और पनीर भुर्जी थी उसको हल्की सी निवाई कर दी, क्योंकि गर्म ज़्यादा करती तो मैं वो हार्ड हो जाती। इधर मैंने दूध भी चढ़ा दिया मेरा, क्योंकि दूध सुबह ही ले आए थे लेकिन मैंने गर्म नहीं करा था, मुझे थकान हो गई थी। तो दूध भी हो रहा है, इधर चपातियाँ सेक रही, पनीर भुर्जी मैंने निकाल दी थाली में, बस रायता बना दिया और सैलड में काट दूंगी। तो ये जो है उसका खाना बन के तैयार है। अब वो टीवी देखते जाएंगे और खाना खाएंगे। तो चलिए, छोटा वाला बेटा भी अगर और खाएगा तो मैं उसके और भी बना दूंगी। पर ये देखिए मैंने ककड़ी काट दी और बस मैंने चाय भी पी ली थी और सब्जियां लाके जो है वो अब इधर लेके तो आ गई थी, अब जमाऊंगी। और चलिए ये खाना जो है मेरा रेडी है और इसमें मसाला मिला रही हूँ मैं। तो गाइज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये रायता और ये पनीर भुर्जी और ये चपाती सैलड, ककड़ी टमाटर मैंने काट दिया था। तो बस यही हमारा आज का lunch है। इधर जो है लडकियों ने यहाँ पे प्रैक्टिस करी, जो शशि के मोनिका ने जो है मेकअप करा। तो चलिए वो मेकअप ही जो है मैंने सोचा कि चलो आ, इसमें ही जो है डाल दिया जाए। और ये जो मेकअप कर रही है तो शशि बहुत ही सुंदर लग रही है। और चलिए ये मेकअप कर रही है तो वो लडकियों ने मेहन्दी भी प्रैक्टिस करी, head massage hand massage demo दिया एक दूसरे के ऊपर। और जो मेकअप जो था वो कर रही थी तो सारी लडकियां उसको देख रही थी। और जो है मेहन्दी क्लास में भी लडकियां आई थी और उनको भी जो है मोनिका और शशि ने जो थोड़े थोड़े फिगर वगैरह डाल दिए थे। और ये लिप्स का इसने आउटलाइन बनाई और रेड जो है लाल कलर इसने जो है काम में लिया है। अब ये काजल डाल रही है। तो जो शशि की आंखें बहुत थोड़ी सी जो है बड़ी बड़ी है तो बहुत ही सुंदर लग रहा है काजल। बस मस्करा लगा देगी और ये पूरा मेकअप बन कंप्लीट है। कितनी सुंदर लग रही है देखिए। चलिए मिलते हैं, बाय बाय अगले ब्लॉग में। बाय।